SSC CGL का फॉर्म आप लोग भर रहे होगे और आप देखते हो अगर आपके किसी फ्रेंड ने पिछली बार भी फॉर्म भरा होगा या फिर कुछ लोगों ने खुद ये चीज सिचुएशन फेस करी होगी, बहुत से लोगों का फॉर्म रिजेक्ट होता है। तो फॉर्म आपका रिजेक्ट क्यों होता है, किस तरीके से हम अपने साइन को घर बैठे रीस्ट्रक्चर कर सकते हैं, यानी कि आप अगर अपना पेपर पे साइन करोगे, फोटो लोगे और फॉर्म में अपलोड करोगे तो वो एक बार में अपलोड नहीं होती है। जो सिग्नेचर की पिक्चर होती है, फोटोग्राफ होती है, वो हमको रिसाइज करनी होती है। तो रिसाइज कैसे किया जाता है, किन दो चीजों का हम ध्यान रखें जिसके बाद फॉर्म कभी भी रिजेक्ट नहीं होगा, ये सारी चीजें मैं आपको इस छोटे से सेशन में क्लियर करने वाली हूं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने उन गलतियों को अवॉइड करने की जो बच्चा फॉर्म भरते टाइम करता है, कोई भी लर्नर, कोई भी स्टूडेंट, और उसका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। उस गलती को अवॉइड करने के ऊपर ये सेशन है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी सिखाऊंगी कि आप घर बैठे अपना जो सिग्नेचर है उसको रिसाइज कैसे कर सकते हो एक बार में। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं फिर अपना ये आज का सेशन। सबसे पहले तो सेशन की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने सीजीएल का फॉर्म डाला है तो SSC lab बिल्कुल सही जगह है जहां पे आप आ गए हो, क्योंकि सीजीएल की यहाँ पे फ्री प्रेपरेशन हो रही है। यूट्यूब पे पूरा बैच पढ़ाया जा रहा है, यानी कि शाम को पांच बजे आपकी इंग्लिश की क्लास होती है, छह बजे मैथ्स की क्लास होती है, सात बजे रीजनिंग और फिर आठ बजे रात्रि में होती है जीएस की क्लास। सुबह सात बजे द हिंदू और आठ बजे करंट अफेयर, ये दो सेशंस भी होते हैं। यानी कि एक दिन में ये छह सेशंस होते हैं यूट्यूब के ऊपर, जो अगर आपको नहीं पता है, चैनल पे नए हो तो जरूर सब्सक्राइब करो और इसमें जुड़ जाओ। ठीक है, चलिए अब फॉर्म के ऊपर बातें करना शुरू करते हैं, जिन मिस्टेक्स को हम अवॉइड करना है। सबसे पहली चीज मैं एक एक पॉइंट करके आपके लिए पढ़ूंगी, फिर समझाती चली जाऊंगी। जो व्यक्ति, जो लर्नर फॉर्म भर रहा है उसको अपना नाम, जो भी लर्नर फॉर्म भर रहा है उसको अपना नाम, फादर का नाम, मदर का नाम, अपनी date of birth, Aadhaar number, ये सब भरना होता है, एक बार नहीं बल्कि दो दो बार, और एग्जैक्ट वही सेम भरना होता है जो उसने मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ क्लास के सर्टिफिकेट पे भरा है। तो अगर वो एग्जैक्टली सेम डेट भरता है ना, तो उसके बाद सबसे बड़ा फायदा उसको जो होता है वो ये है कि उसको बार बार चीजों को चेक नहीं करना है। सिंपल सी बात है, जब फॉर्म भरने बैठो तो टेंथ क्लास की मार्कशीट खोल के बैठो, जो उस पर स्पेलिंग है सेम वही स्पेलिंग भरो। और फॉर्म भरने के टाइम पे एक बार वो बोलता है रीफिल, मतलब एक बार आप भरते हो दोबारा वो रीफिल करवाता है ताकि चेक हो जाए कि भाई जो आपने भरा है वो सब सही है कि नहीं। In order to avoid any mistake twice वो भरने को बोलता है। सबसे ज्यादा गलतियां जहां पे लर्नर्स की होती है, मैं इस सेशन में वही डिस्कस करूंगी, क्योंकि फॉर्म पूरा कैसे भरा जाता है ये मैंने आपको भर के बताया है लाइव, उसके ऊपर भी मैंने एक सेशन लिया है, वो आप देख लीजिएगा फॉर्म कैसे भरना है पूरा। ये सेशन इसके ऊपर है कि फॉर्म में आप क्या गलतियां करते हो।
तो फोटो और सिग्नेचर जो हम डालते हैं वो हमेशा गड़बड़ होते हैं, जिसकी वजह से फॉर्म रिजेक्ट होता है। सबसे पहले मैं आपको फोटो यानी कि इमेज जो आप अपनी डालते हो उसके बारे में चीजें बता देती हूँ। पहले क्या होता था, आप फोटो जाते थे स्टूडियो से खिंचवाते थे, फिर उसको अपलोड करते थे। अब फॉर्म भरने का पैटर्न चेंज हो गया है, अब आपको लाइव फोटो खींचनी होती है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊं, जैसे कि मैं फॉर्म भर रही हूँ और ये मेरा लैपटॉप है, मैंने ऐसे करके दिख रहा है सबको, मैंने ऐसे करके लैपटॉप सामने रखा हुआ है, मैं फॉर्म भर रही हूँ। तो जब मैं फोटो खींचूंगी ना तो मुझे इस तरीके से खींचना है। देखिएगा कि मुझे सीधे स्ट्रेट कैमरे में देखना है, मेरा पीछे का जो बैकग्राउंड है वो एकदम प्लेन होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि प्रिंटेड होना चाहिए। जैसे कुछ लोगों के दीवारों पे पेंट बना होता है, फूल पत्ती बने होते हैं, कुछ नहीं, हमें एकदम प्लेन बैकग्राउंड चाहिए। चश्मा अगर आपने पहना है तो चश्मा उतार दीजिए, अगर आपने कोई टोपी पहनी है तो टोपी उतार दीजिए, कुछ भी नहीं चाहिए होता है। बस आपको इस तरीके से कैमरे के सामने सीधे देखना होता है, जो लैपटॉप पे कैमरा होता है, और वहां पे ऑप्शन आता है क्लिक का, क्लिक कर दीजिए, बस आपकी फोटो आ जाएगी। अच्छा, फोटो खींचने के टाइम पे जो गलतियां होती हैं जो लर्नर्स करते हैं, वो मैं आपको फोटो डायरेक्टली दिखा दूं। फोटो आंखों पे कैमरा एकदम स्ट्रेट देखो, आंखें इधर उधर ना जाएं। अच्छी लाइट हो जहां पे फोटो आप तभी खींचो जब अच्छी लाइट हो, बैकग्राउंड एकदम प्लेन हो, position yourself directly in front of the webcam, जो कैम है ना उसके सिधाई पे रखो, ऐसा नहीं कि आपका ऊपर का आधा सर कट रहा है, बाल कट रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अब वो ऐसे करके एक बॉक्स बन के आता है, ये देखो, ये जब आप यहाँ पे कैप्चर द फोटो पे क्लिक करोगे ना तो एक ऐसा बॉक्स बन के आता है। अपने आप को इस तरीके से प्लेस करो कि बॉक्स के अंदर आओ। फोटो खींचने के बाद में जब वो अपलोड होती है, एक चीज जरूर चेक कर लो कि आपकी फोटो इस तरीके से ज्यादा कलर्स ना आए फोटो में जो खिंची है, आपका इस तरीके से आधा शक्ल ना कटे, टोपी ना लगाओ, ब्लर ना हो जाए, कुछ भी ऐसा ना हो, क्लियर फोटो ऐसे आने चाहिए ताकि आपके ऊपर के बाल भी ना कटें। देखो इसने चश्मा भी नहीं पहन रखा है, पूरा प्लेन बैकग्राउंड है, इस तरीके से आपकी फोटो आए आ जाएगी। आप अपलोड पे क्लिक कर दोगे, फोटो तुरंत अपलोड हो रही है। इतना बढ़िया प्रोसेस बना दिया है, ठीक है। इस बार से पिछले बार से ये आपने देखा ही है कि अब आपको अपलोड फोटो स्टूडियो में जाके नहीं खिंचवानी होती है, सामने से ही खिंच जाती है। मसला फंस रहा है अब सिग्नेचर में। सिग्नेचर पे लिखा होता है बड़ा बड़ा कि जो आपका सिग्नेचर है वो 10 केबी से 20 केबी के बीच में होना चाहिए। इमेज का जो डायमेंशन है वो 4 सेंटीमीटर से 2 सेंटीमीटर तक होना चाहिए। Application with blurred signature will be rejected, signature must be horizontally aligned, मतलब आपका साइन ऐसे ना जा रहा हो, प्रॉपर इस तरीके से आपका साइन अलाइंड हो। मैं आपको ये भी बताती हूँ कुछ बच्चे क्या करते हैं, इस तरीके से अपना सिग्नेचर करते हैं। उनको लगता है मेरा साइन है, हम कुछ भी करें। मेल पे जब लिख के आता है एग्जाम से पहले आपका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है, तो उस पर रीजन प्रॉपरली इलस्ट्रेटेड नहीं होता है। रीजन कुछ भी हो सकता है, हम सामने वाले को क्यों मौका दें। तो ऐसा साइन बिल्कुल भी मत करिएगा। जो आप साइन करो वो प्रॉपर इस तरीके से, देखो कितना क्लियर एकदम सिधाई में लिखा गया है, चाहे हिंदी में करो चाहे इंग्लिश में करो, सिधाई में करो, एकदम क्लियर क्लियर करो। अच्छा, जैसे आपने फोटो खींची, इस तरीके से साइन किया, फिर उसकी फोटो खींची, फिर आप उसको अपलोड करोगे। जब अपलोड यहाँ पे करते हैं ना, आप देखो कहाँ गया, हाँ यहाँ पे जब हम लोग सिग्नेचर अपलोड करने की बात करते हैं ना, अपलोड द सिग्नेचर, तो बहुत बार यहाँ पे एक ऐसे पॉपअप बन के आ जाता है, सॉरी आपका जो सिग्नेचर है वो जो डायमेंशंस हैं उससे बाहर है, तो आपका सिग्नेचर अपलोड नहीं हो पाएगा। ये बहुत बार लिख के आता है ना, तो आप घर ही में अपने सिग्नेचर को रिसाइन कर सकते हो। देखो कैसे ये स्टेप्स हैं। सबसे पहले आप क्या करोगे, कंप्यूटर से, तो आप अपने कंप्यूटर में जो पेंट होता है ना, माइक्रोसॉफ्ट पेंट, पेंट को खोलो। जब आप पेंट को खोलोगे तो देखो फाइल एडिट व्यू जहां पे लिखा होता है वहां पे इस तरीके से करके एक डॉटेड डब्बा बना होता है। ये डब्बा यूज होता है किसी भी पिक्चर को रिसाइज करने के लिए। आप इस डब्बे पे क्लिक करोगे, फिर जहां पे भी आपने लैपटॉप में अपना सिग्नेचर सेव किया है उस सिग्नेचर को अपलोड करोगे। अपलोड करने के बाद ऐसे करके रीसाइज का ऑप्शन आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पे देखो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में कुछ नंबर्स दिए हैं ना, ये नंबर अपने हिसाब से आप सेट करते जाओ, 200, 300, 400, 150 और अपलोड करो। जब भी भी ये एक बार में नहीं आता है, ये आपको चेंज करते रहना पड़ता है और जैसे जैसे आप सेव करते जाओगे दिखता जाएगा कि जो आपका साइन है वो 10 से 15 केबी के बीच में है, 5 से 10 केबी के बीच में है, तो इसको ऊपर नीचे करके आप सेट करते जाओगे। जब आपको दिखेगा कि हाँ अब साइन सेव करने पे 10 से 20 केबी के बीच में आ गया है, मतलब कि अब आपका साइन रिसाइज हो चुका है, उसको फाइनली सेव करोगे और फिर अपलोड कर दोगे। इस तरीके से आ जाएगा आपका फॉर्म। फॉर्म के बगल में फोटो आ जाएगी आपकी जो खिंची है और इस तरीके से क्लियर साइन आ जाएगा जो आपने अपलोड किया है। इन दोनों चीजों का ध्यान रखिएगा। और जब ये दोनों स्टेप हो जाते हैं तो आखिरी स्टेप पेमेंट का होता है, वो भी मेल्स के लिए। अगर आप फीमेल हो तो आपके लिए कोई भी पेमेंट नहीं है, फ्री सबमिशन हो जाएगा। फीस सबमिट करनी होती है सिर्फ मेल्स को। अगर आप फीमेल हो तो आपका फ्री में सबमिट हो जाएगा। एस सी एस टी अगर मेल है तो उसका भी फ्री में हो जाएगा, यानी कि S C S T girls इन सब का कोई पैसे नहीं है। सीधे सिग्नेचर डालो, फॉर्म डालो, सेव करो, फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। लेकिन अगर आप जनरल हो, ओबीसी हो, मेल हो, तब आपको फीस जमा करनी होती है। तो इस तरीके से आपका पूरा का पूरा फॉर्म सबमिट हो जाता है और जो दो बहुत बड़ी गलतियां हैं उनसे हम बच जाते हैं। ठीक है, तो मैंने आपको ये बता दिया फोटो कैसे खींचनी है, खींचने के बाद कैसे लगनी चाहिए, प्रॉपर आपकी फोटो कैसे डब्बे में आनी चाहिए, साइन कैसे डब्बे में आना चाहिए। अगर आप अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ कुछ भी डाल रहे हो तो वो टेंथ क्लास से मैच होना चाहिए, आधार कार्ड से मैच होना चाहिए, वरना वो आगे चल के प्रॉब्लम करता है। इन तीन चार चीजों का ध्यान रखिए, आपका फॉर्म कभी रिजेक्ट नहीं होगा। ठीक है, ध्यान से देख के बनाइएगा। और अगर आपको पूरा फॉर्म फिल करना है मेरे संग तो वो भी मैंने कराया हुआ है, वीडियो अपलोडेड है, वो भी आप देख सकते हो। ठीक है, चलिए दैट्स इट। अब आप लोगों को अगर, अगर फॉर्म भरने के बाद मेरे SSC LAB के बैचेस में एडमिशन लेना है तो आप एसएससी महापैक ले सकते हो। एसएससी महापैक का मेन फीचर मैं आपको बता दूं, महापैक का मतलब है चाहे सीजीएल हो, चाहे सीएचएसएल, सीपीओ, स्टेनो, कोई भी पेपर साल भर आएगा वो महापैक में ऐड हो जाएगा। महापैक एक ऐसा बैच होता है, इसमें आपको सब कुछ मिलता है। सब कुछ के साथ साथ 2700 ई बुक, 2100 टेस्ट, ये सब कुछ आपको मिलता है महापैक के अंदर। और आप इस कोड को लिखते हो ना बरखा, तो आपको डिस्काउंट भी मिल रहा है 40% का। तो आप फॉर्म भरिए, विस्तार से तैयारी शुरू करना चाहते हैं महापैक के साथ आप जुड़ सकते हो। और ये पैक आपको हमारी ऐप पर मिलेगा लैब, और हमारा जो वेबसाइट है उसका नाम है लर्न ऑन लैब, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं एडमिशन लेने में आप ले सकते हो। बाकी लोग तैयारी मत रोको, जरूर करते रहो। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद जो भी वीडियो ऐसा आता रहेगा वो आप तक पहुंचता रहेगा। आई होप मैंने थोड़े से टाइम में मुद्दे की बात आपको बता दी है। ठीक है, जरूर से इसका मैक्सिमम फायदा उठाइएगा। Thank you so much, bye bye.